दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का atm card जनवरी 2024 में एक्सपायर हो चुका है एंड एक्सपायर होने के कुछ दिन के बाद ही मुझे मेरा न्यू atm card मेरे रजिस्टर एड्रेस पर रिसीव हो चुका है। सो अगर आपका भी दोस्तों 2024 में या इवन आने वाले टाइम में कभी भी atm card expire होने वाला है, सो आप यकीन मानिए आपने बिल्कुल सही वीडियो के ऊपर क्लिक किया है। आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। आपका दोस्तों अगर अकाउंट SBI bank में या फिर अदर किसी भी बैंक में है एंड आपने उस पर atm card बनवा रखा है एंड वो atm card जब आपका एक्सपायर हो जाता है तो आपके मन में भी तरह-तरह के सवाल चलने लगते हैं, जैसे कि atm card से आपने जो upi id बना रखी है, क्या atm card expire होने के बाद आपकी वो upi id बंद हो जाएगी? आपका atm card जब एक्सपायर हो जाता है तो आप atm machine में जाकर उस एक्सपायर atm से पैसे निकाल सकते हैं, या फिर आपको atm card को अप्लाई करने के लिए बैंक में ही जाना होगा तभी आप atm के लिए अप्लाई कर पाएंगे, या इससे अलग-अलग अगर आपके मन में और भी तरह-तरह के सवाल चलते रहते हैं सो आप इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिए, आपके सभी सवालों का जवाब आपको मिलने वाला है। सो बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपसे बात कर लेते हैं कि आपके मन में जो क्वेश्चन चलते रहते हैं वो हम आपके क्लियर कर देते हैं। दोस्तों जिस मंथ में आपका SBI bank का या इवन किसी भी और बैंक का atm card expire होता है तो उस मंथ में क्या आपकी upi id चलना बंद हो जाएगी? तो दोस्तों मेरा यहां पर जवाब है नहीं, आपकी upi id proper तौर पर चलती रहती है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मेरे जो दोस्तों SBI bank का atm card है वो जनवरी 2024 में एक्सपायर हो चुका है एंड मेरी upi id PhonePe application पे प्रॉपर तौर पर चल रही है। जैसे कि आप यहां पर स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने आपको लाइव पेमेंट करके भी दिखा दिया। मैंने अभी तक अपना नया atm card अपनी उस upi id में ऐड नहीं किया है। सो इसलिए दोस्तों एक बात तो क्लियर हो चुकी है, atm card expire होने के बाद आपकी upi id proper तौर पर चलती रहती है। तो दोस्तों दूसरा सवाल आपके मन में जो निकल के आता है वो है दोस्तों ये कि atm card जिस मंथ में आपका एक्सपायर हो जाता है, क्या आप उस मंथ में भी अपने atm machine में जाकर या बैंक में जाकर पोस्ट मशीन से विड्रॉल कर सकते हैं या फिर नहीं? दोस्तों मेरा जवाब है नहीं। जब atm card आपका एक्सपायर हो जाएगा उस मंथ से ही आप atm machine में या किसी भी पोस्ट मशीन में या किसी भी शॉपिंग मॉल में अगर आप अपने atm card से शॉपिंग करने के लिए स्वैप करेंगे तो आपका atm card वहां पर वर्क नहीं करेगा। इसलिए आप मेक श्योर कीजिए कि आप atm card expire होने के बाद atm machine में जाकर या पोस्ट मशीन में कोई भी ट्रांजैक्शन ना करें। अब दोस्तों तीसरा सवाल जो आपके मन में चलता है, atm card expire होने के बाद क्या हमें बैंक में जाकर ही atm के लिए अप्लाई करना होगा? तो मेरा दोस्तों आंसर है नहीं।
उसके बारे में आप आगे इस वीडियो को देख लीजिए, आपका इस सवाल का जवाब भी आपको मिल जाएगा। अब दोस्तों हम आपसे बात कर लेते हैं कि SBI बैंक का या इवन किसी भी बैंक का ATM card expire होने के बाद आपको किस स्टेप को फॉलो करना होगा जिससे आपको आपका एटीएम बड़ी इजीली मिल जाए। जैसे कि मुझे मेरा ATM card भी बहुत आसानी से मिल चुका है। दोस्तों आपको आपका ATM card मिलने की दो पॉसिबिलिटी निकल के आती हैं। फर्स्ट पॉसिबिलिटी दोस्तों ये है, जो लोग अपने बैंक अकाउंट को एक्टिवली यूज करते हैं, लाइक वो अपने अकाउंट पे इंटरनेट बैंकिंग, यूपीआई के थ्रू या फिर वो बल्क में ट्रांजैक्शन करते हैं, ऐसे लोगों का अगर ATM card expire हो जाता है, मेरे केस में मेरे अकाउंट में बहुत ज़्यादा बल्क में ट्रांजैक्शन होते हैं एंड मैं अपने अकाउंट में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहता हूं, तो जनवरी 2024 में मेरा ATM card expire हो चुका था। एक्सपायर होने के बाद यानी कि विद इन ए वीक मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर मुझे एक मैसेज रिसीव हो चुका था, जो कुछ दोस्तों इस तरह का था, जैसे कि आप यहां पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस मैसेज में दोस्तों लिखा हुआ था कि डियर कस्टमर, आपका ATM card हमने रजिस्टर्ड स्पीड पोस्ट से आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पे सेंड कर दिया है एंड वहां पर मुझे मेरा ट्रैकिंग नंबर मिल चुका था। तो मैं उस ट्रैकिंग नंबर की हेल्प से अपने इस ATM card को इंडियन पोस्ट की वेबसाइट पे जाकर भी ट्रैक कर सकता हूं। यानी कि मुझे मेरे ATM card के लिए कोई भी बैंक में जाकर या कोई भी ऑनलाइन एप्लीकेशन पर अप्लाई नहीं करना पड़ा, खुद से ही बैंक ने मेरे एड्रेस पर ये ATM card सेंड कर दिया एंड आने वाले 10 से 15 दिन के अंदर मेरे रजिस्टर एड्रेस पर ये ATM card मुझे दोस्तों मिल चुका है। सो अगर आप भी अपने अकाउंट में बल्क में ट्रांजैक्शन करते हैं या फिर आप बल्क में ट्रांजैक्शन भी नहीं करते हैं तो बैंक की जो एक टाइमलाइन होती है वो होती है दोस्तों 30 डेज की। यानी कि दोस्तों जिस मंथ में आपका ATM card expire हुआ है उस मंथ से आने वाले अगले 30 दिन में आपका ATM card बैंक यहां पर खुद से आपके रजिस्टर एड्रेस पे सेंड कर देता है। सो आप दोस्तों इस बात को अपने मन से निकाल दें कि हमारा ATM card हमें कैसे मिलेगा या फिर नहीं। यहां पर दोस्तों ये जो पॉसिबिलिटी है दोनों केस में अप्लाई होती है। फर्स्ट केस में जो बल्क में ट्रांजैक्शन करते हैं एंड सेकंड केस में जो बल्क में ट्रांजैक्शन नहीं भी करते हैं उन्हें दोस्तों ATM card expire होने के बाद 30 दिन का तो जरूर इंतजार कर लेना है। तो 30 दिन के अंदर अगर आपका ATM card आपको ना मिले तो आपको ये जो सेकंड पॉसिबिलिटी निकल के आती है उसे आपको अप्लाई करना होगा। अब दोस्तों जो सेकंड पॉसिबिलिटी निकल के आती है, अगर आपको 30 दिन के अंदर आपका ATM card आपके घर पर रिसीव नहीं हुआ है तो आप दोस्तों अपनी नियर बाय लिंक ब्रांच में जाकर मैनुअली फॉर्म फिल करके ATM card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड सेकंड पॉसिबिलिटी जो निकल के आती है, आप यहां पर अपनी मोबाइल बैंकिंग लाइक दोस्तों स्टेट बैंक की योनो SBI एप्लीकेशन पे जाकर या अदर किसी बैंक का अगर आपका एटीएम है तो उस बैंक की मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन पर जाकर आप अपने ATM card के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जब आप ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे या फिर बैंक में जाकर अप्लाई कर देंगे तो आने वाले 10 से 15 दिन के अंदर आपका ATM card registered speed post से आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा।
जब आपके घर पर वो ATM card send किया जाता है तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर कुछ इस तरह का मैसेज आपको रिसीव हो जाता है। इस मैसेज में आपको इंडियन पोस्ट का ट्रैकिंग नंबर मिल जाता है, जिससे आप अपने ATM card को इजीली ट्रैक कर सकते हैं। जब आपका ATM card आपको आपके घर पर मिल जाए तो आप अपने ATM card का पिन जनरेट करके उससे ट्रांजैक्शन करना स्टार्ट कर सकते हैं। पिन जनरेट किस तरह से करते हैं, मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। उस वीडियो की लिंक आपको ऊपर आई बटन में एंड नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाके आप एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिए। अगर आपका किसी और बैंक का ATM है उस पर आपको लेटेस्ट वीडियो चाहिए पिन जनरेट करने की, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके लिए स्पेशल वीडियो लेकर आऊंगा। सो दोस्तों, जैसे कि आपने आज की इस वीडियो में ATM card expire होने के बाद आपको किस स्टेप को फॉलो करना होता है उसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन समझ ली है। सो अगर आपको भी दोस्तों ATM card expire होने के बाद किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह की बैंकिंग की जबरदस्त वीडियो लाते रहते हैं। एंड इस वीडियो को एक लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए, ताकि वो भी ATM card expire होने के बाद किसी तरह की कोई टेंशन ना ले। हम आपसे मिलेंगे फिर किसी दिन फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।